हेलो दोस्तों, आज बनाएंगे एक कप गेहूं के आटे का बहुत ही टेस्टी नाश्ता जो हम दो बूंद तेल में बनाकर रेडी करेंगे। बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी बनता है। इसको बनाने के लिए एक कप हम गेहूं का आटा लेंगे। आप किसी कप या कटोरी का माप रख सकते हैं। उसी कप से आधा कप सूजी डाल देंगे। सूजी अब बारीक या मोटी वाली कोई भी ले सकते हैं। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और आधा चम्मच अजवाइन लेंगे, जिसको हाथों पे रख के अच्छे से क्रश करके डालेंगे। इससे इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है और अजवाइन पाचन के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। तो इसमें आप अजवाइन ज़रूर डालें और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरी धनिया डाल देंगे। आप इसकी जगह पे कसूरी मेथी भी डाल सकते हैं। दो चम्मच रिफाइंड ऑयल डालेंगे, जिससे हमारा नाश्ता बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी और टेस्टी बनेगा। तो अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे और देखिए अच्छे से ये मिक्स हो गया है। मिक्स करने के बाद इसमें हम थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के इसका आटा गूँथ लेंगे। तो देखिए बिल्कुल ही बढ़िया से ये मिक्स कर लिए हैं। अब नॉर्मल टेम्परेचर का पानी लेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका आटा लगा लेंगे। हमें पानी एक साथ बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा ही पानी डाल के हम मिक्स करते जाएंगे, क्योंकि हमारा डो सॉफ्ट नहीं लगाना है, थोड़ा टाइट डो लगा करके रेडी कर लेना है। तो देखिए थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम इसका एक टाइट डो लगा करके रेडी कर लेंगे। और देखिए हमारा डो बढ़िया से लग करके रेडी हो गया है। देख सकते हैं बिल्कुल बढ़िया हम टाइट डो लगा के रखे हैं। अब इसको ढक करके रख देंगे ताकि आटा अच्छे से सेट हो जाए। इसमें सूजी डला हुआ है तो सूजी भी अच्छे से फूल जाएगा। और दो उबले हुए आलू लिए हैं, उसको कट करके इस तरीके से उबाल लिए हैं। अब उसको मैश कर लेंगे। आप पोटैटो मैशर से भी मैश कर सकते हैं, इस तरीके से चम्मच से मैश कर सकते हैं ताकि अच्छे से ये मैश हो जाए। इसमें बड़ा टुकड़ा नहीं रखना है, हमें आलूओं को अच्छे से मैश कर लेना है। देखिए हमारा आलू बहुत ही अच्छे से मैश हो गया है, इसमें बिल्कुल भी बड़ा टुकड़ा नहीं है। अब इसमें एक बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो इसे स्किप कर सकते हैं। दो हरी मिर्ची डालेंगे बारीक कटा हुआ, थोड़ा सा नमक डालेंगे स्वाद अनुसार और आधा चम्मच आमचूर का पाउडर डालेंगे और एक चम्मच चाट मसाला डालेंगे, आधा चम्मच धनिया का पाउडर डालेंगे और आधा चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर डालेंगे। आप आमचूर की जगह पे नींबू का रस डाल सकते हैं, चाट मसाला की जगह गरम मसाला का यूज कर सकते हैं। तो जो मसाला आपको अच्छा लगता है वो मसाला आप इसमें यूज कर सकते हैं। और देखिए अच्छे से मिक्स कर लेंगे सारे मसालों को आलू के साथ में। और देखिए बढ़िया से ये मिक्स हो गया है। ये नाश्ता बहुत ही टेस्टी बनता है। और देखिए इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल के इसको भी मिक्स कर लेंगे साथ में। और देखिए कितना ही जल्दी झटपट से हमारा आलू का मसाला भी बन करके रेडी हो गया है। अब इसका हम छोटा-छोटा सा पेड़ा बना लेंगे। बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं करना है, ना ही बहुत ज़्यादा छोटा रखना है। तो इस तरीके से मीडियम साइज़ का हमें बॉल्स बना करके रेडी कर लेना है। तो सारे आलू का ऐसे ही बॉल्स बना लेंगे। और इधर देखिए हमारा आटा जो है बहुत ही अच्छे से सेट हो गया है, देख रहे हैं बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा है। बहुत ही बढ़िया हमारा आटा सेट हुआ है। अब इसका दो लोई कर लेंगे इस तरीके से, बड़ा बड़ा दो लोई कर लेंगे। अब एक लोई लेंगे और चकले पे इसको अच्छे से गोल बनाकर इसका एक गोल बढ़िया बना देंगे। और इसका हमें एक बड़ा सा रोटी बना करके रेडी कर लेना है। रोटी हमें बहुत मोटा भी नहीं रखना है और बहुत पतला भी नहीं रखना है, तो मीडियम में इसका रोटी बना करके रेडी करना है। हम बड़ा सा जितना भी आप बड़ा बना सके उतना बड़ा रोटी बनाना है, बहुत पतला नहीं करना है। तो देखिए हमने रोटी इस तरीके से, हमें सूखा आटा नहीं लगाना है, हल्का सा ऑयल लगा के आप रोटी को बना सकते हैं। तो देखिए हमने एक बड़ा सा रोटी बना लिया है। अब इसके ऊपर थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल देंगे और थोड़ा सा इस पर सफ़ेद वाला तिल डालेंगे, जिससे हमारा नाश्ता खाने और देखने में बहुत ही अच्छा लगेगा। तो देखिए सफ़ेद वाला तिल है, थोड़ा थोड़ा सा उसे डाल देना है हमें। और उसके बाद हम थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। तो ये नाश्ता खाने में तो टेस्टी लगता ही है, देखने में भी बहुत ही अच्छा दिखता है और बहुत बढ़िया टेस्टी और हेल्दी भी नाश्ता बनता है ये। तो देखिए हल्का सा बेलन से ऊपर से बेल देंगे ताकि अच्छे से ये चिपक जाए, गिरे नहीं बनाने के बाद। तो देखिए अच्छे से ये चिपक गया है और इसको हम कट कर लेंगे। तो आप किसी भी कटोरी या ग्लास से कट कर सकते हैं, थोड़ा बड़े साइज़ का कट करना है तो इस तरीके से टिफिन है उससे हम कट कर रहे हैं। इसमें ज़्यादा धार तो नहीं है लेकिन इससे ही हम कट कर रहे हैं। अगर आपके पास धार वाला कटोरी है उससे कट करेंगे तो और भी अच्छे से ये कट हो जाएगा। तो इस तरीके से देख सकते हैं एक बार में जितना कट हो सकता है उतना काट लेंगे और एक्स्ट्रा आटा है जो उसको निकाल लेंगे। तो देखिए हमारे पास जितना भी एक्स्ट्रा आटा है उसे निकाल लेंगे और हमारे बहुत ही बढ़िया गोल गोल सी पूड़ी बन करके रेडी हो गई है, देख सकते हैं। तो ये पूड़ी को निकाल लेंगे और देखिए कितना अच्छे से ये बना हुआ है। इसको पलट लेंगे और दूसरी साइड से जो आलू का टिक्की बना के रखे थे उसको इस पर रख देंगे और ऊपर से इस तरीके से इसको मोड़ते जाएंगे। देख सकते हैं ऊपर से इसको एकदम पैक कर देंगे और अच्छे से इसका बॉल्स बना लेंगे गोल गोल सा। तो देख सकते हैं इस तरीके से अच्छे से ये बंद हो गया है। तो इस तरीके से गोल कर लेंगे और गोल सा इसको बॉल्स बना लेंगे। जिस तरीके से मोमोज बनाते हैं उसी तरीके से बिल्कुल ये बना करके रेडी कर लेंगे। तो देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से ये बन चुका है। तो इसी तरीके से हम सारा बना करके रेडी कर लेंगे। और दूसरा भी हमारा देखिए निकाल लिए हैं, इसको पलट के और एक आलू का मसाला इसमें रख देंगे और इस तरीके से इसको पैक कर लेंगे। तो बहुत ही आसानी से ये पैक हो जाता है और बहुत जल्दी ये नाश्ता बन करके रेडी भी हो जाता है। तो देखिए दूसरा भी बन गया है। तो जितना भी हमारे पास आटा और आलू है उसका सारा इसी तरीके से झटपट से बना लेंगे। और देखिए हमारा नाश्ता इतना बन करके रेडी हुआ है, जो भी बचा है उसको भी इसी तरीके से हम बना लेंगे। तो देख सकते हैं बहुत ही जल्दी ये बन जाता है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। इधर रख दिए हैं देखिए अप्पे पैन, उसमें हल्का हल्का सा ऑयल लगा देंगे, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा ही लगाना है। और ऑयल लगा, लगाने के बाद इसको हल्का सा गर्म होने देंगे। गर्म होने के बाद इसी में ये रख देंगे, जो बॉल्स बना के रखे हैं उसको इसी में रख देंगे और इसको सिकने देंगे मीडियम फ्लेम पे। हल्का सा कलर चेंज हो जाने के बाद इसको पलटेंगे। एक बार में जितना इस भी इसमें रख सकते हैं रख लेंगे और एक साइड से अच्छे से सिकने देंगे। तुरंत हमें पलटना नहीं है, रख के थोड़ी देर के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे और हल्का सा कलर चेंज हो जाने के बाद इसको पलटना है। तो देखिए पलट लेंगे, देख सकते हैं एक साइड से कितना ही अच्छा कलर आ गया है, बहुत ही अच्छे से ये सिक चुका है। और दूसरा भी इसी तरीके से सारा जितना भी नाश्ता है सब हम पलट लेंगे अच्छे से। तो देख सकते हैं एक साइड से बहुत ही अच्छे से सिक चुका है। देखिए दोनों साइड से अच्छे से इसको पलट के हम सेक लिए हैं। बहुत ही क्रिस्पी ये बढ़िया सा हमारा नाश्ता बन करके रेडी हो गया है। देख सकते हैं कलर भी कितना बढ़िया आया है, उतना ही बढ़िया ये क्रिस्पी हुआ है। इसमें सूजी डालने की वजह से ये नाश्ता और भी बढ़िया क्रिस्पी बना हुआ है। अब इसको निकाल लेंगे प्लेट में, सारा नाश्ता बन चुका है। देखिए प्लेट में निकाल लिए हैं। आप इसको तो चाहें टोमेटो केचप के साथ या चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं या बगैर चटनी के भी खा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी और चटपटा बना हुआ है। देख सकते हैं बहुत कम तेल का यूज हुआ है। तो अगर आप गर्मी में ऑयली ज़्यादा नहीं खाना चाहते तो इस रेसिपी को आप ट्राई कर सकते हैं, जो बहुत ही कम तेल में ये बना हुआ है। तो इस तरीके से आप एक कप गेहूं के आटे और दो आलू से बहुत ही टेस्टी और चटपटा सा नाश्ता बना सकते हैं। तो देख सकते हैं अंदर से भी बहुत ही अच्छे से ये सिका हुआ है, एकदम क्रिस्पी हमारा नाश्ता बना है। एक बार आप भी बनाइए, ट्राई करिए। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए।